हेलो दोस्तों, आपका Pradeep Study Circle में स्वागत है। आशा करता हूँ कि आप कुशल मंगल से होंगे। दोस्तों, पिछली वीडियो में मैंने चौहान वंश के बारे में जानकारी दी थी। आज इस वीडियो में चंदेल राजवंश के बारे में जानेंगे। प्रतियोगी परीक्षाओं की दृष्टिकोण से ये टॉपिक अत्यंत महत्वपूर्ण है, अतः इस वीडियो को ध्यान से अंत तक देखें। पसंद आने पर वीडियो को लाइक व चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर दें। चलिए स्टार्ट करते हैं। चंदेल वंश, जिसे प्राचीन चंद्रवंश की एक शाखा माना जाता है और इसकी स्थापना 830 31 ईस्वी में Nannuk के द्वारा आधुनिक मध्य प्रदेश के Khajuraho नामक स्थान पर की गई थी। चंदेल वंश की राजधानी Khajuraho, Kalinjar और Mahoba में थी, जो समय-समय पर परिवर्तित होती रहती थी। चंदेल वंश की राजकीय भाषा संस्कृत तथा धर्म सनातन और जैन दोनों थे। चंदल, चंदेल वंश के ऐतिहासिक स्रोत, तो पहला बिंदु है अभिलेख, तो राजा धंगदेव का Khajuraho लेख। दूसरा बिंदु है Mahoba और मऊ का लेख, अजयगढ़ का लेख, हमीरपुर का नन्योरा लेख। साहित्यिक स्रोत में श्री कृष्ण मिश्र का प्रबोध चंद्रोदय ग्रंथ, जगनिक का परमाल रासो ग्रंथ जिसका आल्हा खंड भाग ही शेष बचा है, हसन निजामी के लेख, चंद्र बरदाई का पृथ्वीराज रासो। चंदेल वंश के शासक Nannuk 831 से 845 ईस्वी। Nannuk को चंदेल वंश का संस्थापक तथा पहला राजा माना जाता है। Nannuk का शासनकाल संभवतः 831 से 845 ईस्वी के मध्य में था। Nannuk ने अपनी राजधानी Khajuraho में बनाई थी, परंतु उस समय उसे खजूर वाटिका या खजूर का बक्का बगीचा कहा जाता था। वो स्वतंत्र राजा नहीं कि प्रतिहार राजाओं के सामंत थे। इनके शासनकाल में चंदेल साम्राज्य Khajuraho तक ही सीमित था।
Vakapati 845 से 870 ईस्वी। Vakapati Nannuk के पुत्र तथा उत्तराधिकारी थे। इनका शासनकाल संभवतः 845 से 870 की ईस्वी के मध्य में था। ये भी अपने पिता Nannuk की तरह प्रतिहार राजाओं के सामंत थे। इनके शासनकाल में चंदेल साम्राज्य का विस्तार विंध्य के क्षेत्रों तक हो गया था। इनके दो पुत्र Jayashakti और Vijayashakti थे। Jayashakti 870 से 885 ईस्वी। Jayashakti Vakapati के पुत्र तथा उत्तराधिकारी थे। इनका शासनकाल संभवतः 870 से 885 ईस्वी के मध्य में था। इनका वास्तविक नाम जेजाक था और उन्होंने ही अपने नाम पर पूरे चंदेल साम्राज्य का नाम Jejak bhakti रखा था, जिसे आज Bundelkhand के नाम से जाना जाता है। Vijayashakti 885 से आठ सौ पंचानवे ईस्वी तक। ये Vakapati के पुत्र तथा Jayashakti के उत्तराधिकारी थे। इनका शासनकाल संभवतः 885 से आठ सौ पंचानवे ईस्वी तक के मध्य में था। इनका वास्तविक नाम विज्जक था। इनके शासनकाल में चंदेल साम्राज्य का विस्तार तो नहीं हुआ, परंतु Vijayashakti ने बाहरी आक्रमणों से अपने राज्य को सुरक्षित रखा था। राहिल आठ सौ पंचानवे से 900 ईस्वी। राहिल Vijayashakti के पुत्र तथा उत्तराधिकारी थे। इनका शासनकाल संभवतः आठ सौ पंचानवे से 900 ईस्वी के मध्य में था। इनका वास्तविक नाम Rahilya था। इनके शासनकाल में Mahoba को चंदेल साम्राज्य का हिस्सा बनाया गया था। इन्होंने Mahoba के पास राहिल्या सागर नामक एक जलाशय तथा उसके पास एक सुंदर मंदिर का निर्माण करवाया था। हर्षदेव 900 से 925 ईस्वी तक। ये Rahilya के पुत्र तथा उत्तराधिकारी थे। इनका शासनकाल संभवतः 900 ईस्वी के मध्य में था। इनके बारे में जानकारी Khajuraho लेख में मिलती है। Khajuraho लेख के अनुसार हर्षदेव एक शक्तिशाली तथा स्वतंत्र राजा थे, परंतु इतिहासकारों ने हर्षदेव को स्वतंत्र राजा नहीं माना है।
यशोवर्मन 925 से 950 ईस्वी। ये राजा हर्षदेव के पुत्र तथा उत्तराधिकारी थे। इनका शासनकाल संभवतः 925 से 950 ईस्वी के मध्य में था। ये संभवतः स्वतंत्र राजा थे, क्योंकि उन्होंने प्रतिहार राजा महिपाल से Kalinjar का किला छीन लिया था। इनके शासनकाल में चंदेल वंश की राजधानी Mahoba में थी। इन्होंने कन्नौज के राजा से भगवान विष्णु की प्रतिमा प्राप्त कर उसे Khajuraho के चतुर्भुज मंदिर में स्थापित कराया था। धंगदेव 950 ईस्वी से 1003 ईस्वी तक। यशोवर्मन के पुत्र तथा उत्तराधिकारी थे। इनका शासनकाल संभवतः 950 से 1003 ईस्वी के मध्य था। इनके द्वारा Khajuraho में अनेक मंदिरों का निर्माण करवाया गया था। भारतीय इतिहासकारों ने चंदेल वंश का वास्तविक स्वतंत्र राजा धंगदेव को माना है, क्योंकि उनके अधीन कन्नौज के प्रतिहार राजा त्रिलोचन पाल थे। इनके बारे में जानकारी Khajuraho लेख से प्राप्त होती है। इन्होंने Kalinjar को अपनी दूसरी राजधानी बनाया था। इन्होंने परम भट्टारक महाराजाधिराज कालिंजरापत जैसी प्रख्यात उपाधियाँ धारण की थी। गंडदेव 1003 से 1017 ईस्वी तक। ये राजा धंगदेव के पुत्र तथा उत्तराधिकारी थे। इनका शासनकाल संभवतः 1003 से 1017 ईस्वी के मध्य था। इन्होंने कन्नौज के प्रतिहार राजा यशपाल की हत्या अपने पुत्र विद्याधर देव से करवा दी थी, क्योंकि यशपाल ने महमूद गजनवी का सामना नहीं किया था। विद्याधर देव 1017 से दस ईस्वी। ये राजा गंडदेव के पुत्र तथा उत्तराधिकारी थे। इनका शासनकाल संभवतः 1017 से 1029 ईस्वी के मध्य में था। इनके शासनकाल में चंदेल कला एवं वास्तुकला में विशेष उन्नति हुई थी। यशोवर्मन, धंगदेव और विद्याधर देव के द्वारा ही नागर शैली में बनवाए गए कंदरिया महादेव, लक्ष्मण मंदिर, विश्वनाथ मंदिर और पार्श्वनाथ मंदिर थे। इनके शासनकाल में कलचुरी राजाओं ने चंदेल साम्राज्य का पूर्वी हिस्सा जीतकर अपने अधीन कर लिया था।
इनके बाद विजयपाल 1030 से 1045 ईस्वी तक, देववर्मन 1045 से 1060 ईस्वी राजा हुए। के शासनकाल में कोई विशेष घटना नहीं हुई। कीर्ति सिंह 1060 से 1100 ईस्वी। इनके पिता का नाम विजयपाल तथा माता का नाम भुवन देवी था। इनका शासनकाल संभवतः 1060 से 1100 ईस्वी के मध्य था। Mahoba में कीरत सागर का निर्माण राजा कीर्ति सिंह के द्वारा ही करवाया गया था। इनके बाद सुलक्षण वर्मन 1100 से 1115 ईस्वी, जयवर्मन 1115 से 1120 ईस्वी, पृथ्वी वर्मन 1120 से ग्यारह वर्मन, मदन वर्मन ग्यारह से ग्यारह ईस्वी, यशोवर्मन द्वितीय ग्यारह से ग्यारह ईस्वी में राजा हुए। परमर देव ग्यारह से 1203 ईस्वी। इनका वास्तविक नाम परमाल था। इनका शासन काल संभवतः ग्यारह से 1203 ईस्वी के मध्य में था। इनके दरबारी कवि जगनिक थे, जिन्होंने परमाल रासो ग्रंथ की रचना की, जो कि हिंदी भाषा में थी। परंतु वर्तमान में इस ग्रंथ का एक भाग आल्हा खंड ही उपलब्ध है, जिसमें राजा परमाल के दो सेना नायक आल्हा एवं उदल की वीरगाथा है। 1203 ईस्वी में राजा परमाल ने कुतुबुद्दीन ऐबक की अधीनता स्वीकार कर ली थी और इसके बाद चंदेल साम्राज्य के अधिकार क्षेत्रों पर कुतुबुद्दीन ऐबक का अधिकार हो गया था। सन 1205 ईस्वी में चंदेल राज्य को दिल्ली सल्तनत में मिला लिया गया। दोस्तों, अब ये वीडियो समाप्त करते हैं। अगली वीडियो में इतिहास का फिर कोई टॉपिक लेकर मिलेंगे। धन्यवाद।